हेलो एवरीवन, आज हम शुरू करेंगे नया सब्जेक्ट steel drawing. देखिए आपके सामने फिगर बना हुआ है, आपको फिगर देख के कुछ लग रहा होगा आज हम कौन सा टॉपिक पढ़ेंगे। आज हम पढ़ेंगे beam to beam connection. चलिए शुरू करते हैं। देखिए बीम का मतलब क्या है, बीम क्या होता है STEEL में। STEEL में बीम का मतलब एक होता है आपका आई सेक्शन। हम जब डिजाइन ऑफ steel स्ट्रक्चर पढ़ा रहे थे उसमें बताए थे क्या, बीम मतलब I section. उसी I section को जब हॉरिजॉन्टली लगा देते तो कहते हैं हम बीम। उसी I section को जब हम वर्टिकली लगा देते तो क्या कहते हैं, कॉलम कहते हैं। और जब वर्टिकली लगा देते हैं तो इसे हम कभी एच एच सेक्शन भी कह देते हैं। ठीक है, तो हमको क्या पढ़ना है आज, बीम में पढ़ेंगे beam to beam connection. Figure देख के आपको लग रहा होगा, देखिए एक बीम इस तरह का है, ठीक है, है ना, आपको इधर से देखेंगे तो एक बीम इस तरह और इसी बीम से एक दूसरा बीम जुड़ा हुआ है। समझिएगा ये बीम जो है, ये बीम हैवी बीम होता है। अभी हम देखेंगे, इसे हम कहते हैं मेन बीम। क्या कहते हैं, मेन बीम। इसे कहते हैं हम लोग सेकेंडरी बीम। समझिएगा, ये क्या है आपका मेन बीम, ये आपका है आपका सेकेंडरी बीम। यानी मेन बीम में जाकर कौन जुड़ा हुआ है, सेकेंडरी बीम। बीम क्या होता है आपका, I section होता है। अब समझिए कुछ टर्म समझिए, I section में क्या क्या होते हैं। जब इसका हम फ्रंट देखेंगे, यानी इधर से देखेंगे तो क्या मिलेगा आपको, देखिएगा, हाँ ये मिल गया आपका I section. I section में ये होता है टोटल डेप्थ, यानी टोटल डेप्थ क्या होता है, डी। डी मतलब एकदम बाहर से बाहर दूरी, क्या है डी, एकदम बाहर से बाहर। इसी डी के बीच में फ्लेंज की मोटाइयाँ रहती हैं, है ना। ये क्या होती हैं आपकी फ्लेंज, ये दो फ्लेंज, यानी एक I section में कितने फ्लेंज मिलेंगे आपको, दो फ्लेंज मिलेगा। एक मिलेगा आपका रिब या फिर इसे कहते हैं वेब। क्या कहेंगे, रिब कहेंगे या फिर वेब कहेंगे। जो टोटल गहराई रहेगा उसके अंदर ही रहेगा आपका थिकनेस ऑफ फ्लेंज। ठीक है, उस गहराई के अंदर आपको मिलेंगे दो थिकनेस ऑफ फ्लेंज। और ये होता है आपका चौड़ाई, यानी विड्थ ऑफ फ्लेंज या फिर विड्थ ऑफ बीम भी कह सकते हैं। बी क्या है, बीम की चौड़ाई या फिर फ्लेंज की चौड़ाई। ऊपर की चौड़ाई और नीचे की चौड़ाइयाँ, यानी दोनों फ्लेंज की चौड़ाइयाँ क्या रहेंगी, समान रहेंगी। ए इसकी मोटाई को हम कहते हैं, इसकी मोटाई को कहते हैं थिकनेस ऑफ वेब। क्या कहना कहेंगे हम, थिकनेस ऑफ वेब। तो आपको I section समझ आया होगा। I section में I section किससे किससे मिलकर बना होता है, दो फ्लेंज से मिलकर बना होता है और एक रिब से मिलकर बना होता है। गहराई क्या होता है, दोनों फ्लेंजों की बाहर से बाहर दूरी क्या होता है मेरा, बीम की गहराई, जिसे कैपिटल डी से डिनोट करते हैं। और फ्लेंज की चौड़ाई आपको दिख रहा होगा, ये है आपका चौड़ाई। गहराई यानी टोटल गहराई के बीच में ही दोनों मोटाइयाँ फ्लेंज की कंक्लूड रहती हैं। अब समझिएगा, अब हमको क्या करना है, आपके क्वेश्चन देगा एग्जाम में, एग्जाम में क्वेश्चन देखिए इस प्रकार देगा कि main beam I S M B छः सौ एट द रेट एक सौ बाईस दशमलव छः किलोग्राम प्रति मीटर। इसका मतलब है कि जो मेन बीम है वो इंडियन स्टैंडर्ड मीडियम बीम है। कौन सा बीम है आपका? इंडियन स्टैंडर्ड मीडियम बीम 600। ये 600 क्या लिखता है, उसकी गहराई यानी बीम की गहराई को वहाँ लिख देता है 600। देखिए डी मिल रहा ना, बीम की गहराई 600 लिख दिया, एट द रेट एक सौ बाईस दशमलव छः किलोग्राम प्रति मीटर, यानी उस बीम के एक किलो एक मीटर का भार कितना है एक सौ बाईस दशमलव छः। बीम के एक किलो का एक मीटर का भार कितना है एक सौ बाईस दशमलव छः मेन बीम का। गहराई आपको पता है यहाँ लिख देता है 600, यानी इसकी गहराई कितनी है टोटल 600, और चौड़ाई, इसकी चौड़ाई मेन बीम की चौड़ाई कितनी है 210। उसके बाद thickness of flange T F लिखा है ना, ये थिकनेस ऑफ फ्लेंज यानी इसकी मोटाई, इसकी मेन बीम की मोटाई फ्लेंज की कितनी है बीस दशमलव आठ एम एम, और थिकनेस ऑफ वेब इसकी है ना, वेब तो यही है ना, इसकी मोटाई कितनी है बारह दशमलव आठ एम एम। अब फिर समझिए क्लीट एंगल बाद में देखेंगे। अब हमको क्या देखना है, सेकेंडरी बीम यानी मेन बीम से जो बीम जाकर जुड़ा है, यानी ये क्या है आपका सेकेंडरी बीम, इसकी क्या है I S L B दो सौ पचास यानी इंडियन स्टैंडर्ड लाइट बीम दो सौ पचास। दो सौ पचास क्या होता है आपका बीम की गहराई, एट द रेट सत्ताईस दशमलव नौ किलोग्राम प्रति मीटर, यानी उसके एक मीटर का भार कितना है सत्ताईस दशमलव नौ। देखिए इसके एक, एक मीटर का भार कितना है एक सौ बाईस दशमलव छः और इसके एक मीटर का भार सत्ताईस दशमलव छः, यानी आपको पता चल गया होगा सेकेंडरी बीम क्या है, थोड़ा लाइट वेट है, है ना। सेकेंडरी बीम क्या है कि इसके कंपेयर में क्या है, सब कुछ लंबाई चौड़ाई गहराई सब कुछ क्या रहता है छोटा रहेगा, तो उसका भार भी छोटा है। इसकी गहराई कितनी है, इसकी टोटल गहराई है दो सौ पचास है ना, दो सौ पचास एम एम। इसकी चौड़ाई कितनी है, यानी ए वाला चौड़ाई कितनी है एक सौ पच्चीस एम एम। टी एफ कितना है, थिकनेस ऑफ फ्लेंज यानी इसकी मोटाई कितना है आठ दशमलव दो एम एम, और थिकनेस ऑफ वेब इसकी मोटाई कितना है छः दशमलव एक एम एम। अब कुछ नहीं करना है, अब हम क्या करेंगे, सिंपल सा एक स्केल मानेंगे। स्केल मानेंगे हम एक संबंध पाँच का, या फिर आप एक संबंध दस का भी मान सकते हैं। हम स्केल मानेंगे और उस पर क्या कर देंगे, इसको देखते हुए बनाते हुए चले जाएंगे। अब क्लीट एंगल क्या है, अब देखिए क्लीट एंगल कुछ नहीं होता है कि एंगल पढ़े होंगे। देखिए ये आपका जो रहता है यही एंगल है, ठीक है, ये क्या है आपका एंगल है ना। देखिए इसकी लंबाइयाँ बहुत रहती हैं, एंगल की लंबाई से हमको नहीं मतलब है कोई, ये काफ़ी लंबा होता है, लेकिन इसकी देखिए साइज़ क्या है पचहत्तर पचहत्तर आठ, यानी इसके बाहर से लेके ये हो जाएगा आपका पचहत्तर एम एम, इसके बाहर से लेके ऊपर तक कितना हो जाएगा आपका पचहत्तर एम एम, तथा इसकी मोटाई कितना हो जाएगा आठ एम एम, ठीक है ना। अब मोटाइयाँ देखिएगा, ये क्या है आपका आठ एम एम, दोनों तरफ की जो मोटाई होती है वो पचहत्तर एम एम में ही इंक्लूड रहती है, है ना। देखिए इधर की मोटाई जो है इस वाले पचहत्तर में इंक्लूड है, इस पचहत्तर में ये वाला मोटाई क्या है इंक्लूड है, तो कंफ्यूज नहीं होना है कि इसके बाहर से हम पचहत्तर खींच दें ना, है ना, सबकी मोटाइयाँ क्या है उसी में इंक्लूड है। अब समझिएगा स्केल क्या मानेंगे हम, स्केल एक संबंध है पाँच का, है ना, स्केल क्या मान ले रहे हैं हम एक संबंध है पाँच।
अब सबसे पहले क्या देखेंगे, आप इधर से देखिए, कहाँ से देखना है आपको, सबसे पहले इधर से देखिए। जब आप इधर से देखेंगे क्या दिखाई देगा, इधर से आप देखेंगे इसको तो क्या दिखाई देगा, बीम की चौड़ाई दिखाई देगा, ठीक है। और क्या दिखाई देगा, बीम यानी मेन बीम की चौड़ाई, फ्लेंज की मोटाइयाँ, और क्या दिखाई देगा, गहराई दिखाई देगा मेन बीम का, वेब की भी मोटाई दिखाई देगा और नीचे फ्लेंज की मोटाई। आपको इतना दिख रहा होगा मेन बीम में, है ना। चलिए बनाते हैं, समझिएगा। मेन बीम की गहराई कितनी है 210 और चौड़ाई कितनी है, गहराई 600, चौड़ाई है 210। तो मेन बीम का चौड़ाई है 210। वन मिनट कैलकुलेटर लेते हैं, चलिए देखते हैं। अब देखिए जब हम इधर से देखेंगे तो क्या मिलेगा, सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा फ्लेंज की चौड़ाई, मेन बीम की फ्लेंज की चौड़ाई मिलेगा। तो फ्लेंज की चौड़ाई कितना है आपका 210 एम एम। तो स्केल पे चेंज करते हैं हम, कितना आ जाएगा 210 डिवाइडेड बाई 5 आ जाएगा आपका 42 एम एम। यानी समझिएगा कितना मिलेगा आपको 42 एम एम, यानी यहाँ खींच देंगे हम 42 एम एम, ठीक है। कितना खींच दिए हम 42 एम एम। अब समझिएगा फ्लेंज की मोटाई कितना है, फ्लेंज की मोटाई मिला हुआ टी एफ कितना है बीस एम दशमलव आठ एम एम। उसको चेंज करते हैं बीस दशमलव आठ डिवाइडेड फाइव कितना हो जाएगा चार दशमलव एक छः, कितना हो जाएगा चार दशमलव एक छः। तो क्या करेंगे हम इसको पाँच एम एम के आसपास ले, ले लेंगे, या फिर चार दशमलव एक छः आप पाँच भी ले सकते हैं या फिर चार ले सकते हैं, क्योंकि हम पॉइंट में वर्क तो करेंगे नहीं क्योंकि छोटे छोटे हैं, तो पॉइंट में नहीं आप पाँच ले सकते हैं या फिर चार ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मोटाई हम आ जाएंगे पाँच या फिर चार, है ना, चार दशमलव एक छः आ रहा है। हम थोड़ा मोटा बनाते हैं इसको ज़्यादा, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए एक जितना था वह कितना 210, उसके मिड में आएंगे हम, ठीक है। कहाँ जाएंगे उसके मिड में एक पॉइंट खींचेंगे, हल्का सा एकदम पतला सा खींचेंगे, यानी 210 भगे पाँच, बयालीस एम एम के आ जाएंगे इक्कीस एम एम में, ठीक है। इक्कीस एम एम में आ जाएंगे हम स्केल पे। अब खींच देंगे एक लाइन। उसके बाद हम क्या बनाएंगे, मेन बीम की thickness of web, thickness of web कितना है बारह दशमलव पाँच एम एम। तो इसको स्केल पे चेंज करेंगे हम, बारह दशमलव पाँच एम एम भगे पाँच कितना आ जाएगा दो दशमलव पाँच एम एम। तो अढ़ाई एम एम आ रहा है, तो ढाई एम एम ना खींच के आप कितना खींच सकते हैं, तीन एम एम भी खींच सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यानी जितना आएगा इस लाइन के आधा इधर और आधा इधर, क्योंकि हमको क्या लेना है, हमको पाना है टोटल कितना पाना है बारह दशमलव पाँच एम एम। तो आया है मान लीजिए ढाई एम एम, ढाई एम एम का आधा करेंगे हम तो कितना आ जाएगा, ढाई एम का आ जाएगा एक दशमलव दो पाँच। यानी जो इक्कीस इक्कीस एम एम पे लगाए थे उसके एक दो एक दशमलव दो पाँच इधर और एक दशमलव दो पाँच एम एम उधर, क्या मिल जाएगा आपको टोटल, यानी टोटल गहराई कित, टोटल मोटाई कितना मिल जाएगा दो दशमलव पाँच एम एम आ जाएंगे, ठीक है।
यहाँ टिक कर देंगे और इसको ला करके इसी से मिला देंगे। अब समझिएगा टोटल गहराई कितना है बीम का, बीम का टोटल गहराई है 600। बीम का टोटल गहराई कितना मिला आपको 600। तो इसको स्केल पे चेंज करिए, 600 भगे 5 कितना आ जाएगा 120। अब यहाँ से लेकर 120 एम एम खींचेंगे हम, कहाँ तक 120 यानी 600 एम एम खींचेंगे, 600 एम एम खींच लेंगे हम लाइन। और सेम इतना ही बड़ा चौड़ा, इतना ही चौड़ा एम डी से हम खींच लेंगे और कट कर देंगे। और मोटाई कितना है इसका, जैसे ऊपर बनाया है 5 एम एम लेंगे, इसमें क्या करेंगे हम फिक्स कर देंगे। ठीक है, आपको पता है यानी बाहर से बाहर मोटाई कितना है 600, इसकी चौड़ाई कितनी है 210 एम एम, दिख रहा होगा आपको 210 एम एम। ठीक है, ये कितना है आपका 600 एम एम। इसकी मोटाई कितनी है, इसकी मोटाई आपका है, इसकी मोटाई कितनी है यहाँ लिख दे रहे हैं, कितना है आपका, कहाँ गया, थिकनेस ऑफ फ्लेंज बीस दशमलव आठ एम एम है ना, कितना है आपका बीस दशमलव आठ एम एम। और इसकी मोटाई कितनी है बारह दशमलव पाँच एम एम। अभी देखिए, अभी आप क्या देखें हैं, सिर्फ I section मिला है देखने को। यही जब आप इधर से देखें हैं तो क्या देखें हैं, मेन बीम का फ्लेंज की चौड़ाई है ना। देखिए इधर से देखेंगे तो क्या मिलेगा, टोटल गहराई देखने को मिलेगा, टोटल गहराई बना दिए, मेन बीम की चौड़ाई, मेन बीम का चौड़ाई, उसके बाद thickness of flange, thickness of flange, thickness of web, thickness of web क्या कर दिया हम, ड्रा कर दिए। अब देखिएगा इसी में क्या जुड़ा हुआ है, सेकेंडरी बीम, आपको दिख रहा होगा इसी मेन बीम से क्या जुड़ा हुआ है, सेकेंडरी बीम। और जब आप इधर से देख रहे हैं तो क्या मिल रहा है आपको, देखिएगा जब आप इधर से देखेंगे तो क्या मिलेगा, सेकेंडरी बीम का ये वाला पोर्शन क्या है बताइए, सेकेंडरी बीम का चौड़ाई है कि गहराई है, ये वाला पोर्शन क्या हो जाएगा, सेकेंडरी बीम का गहराई है ना, ये पोर्शन क्या है, सेकेंडरी बीम का गहराई। क्या इधर से देखने पर सेकेंडरी बीम का चौड़ाई दिखेगा, यानी फ्लेंज की चौड़ाई दिखेगी? नहीं दिखेगी, क्योंकि फ्लेंज की चौड़ाई क्या हो गई, लंबवत हो गई। तो इधर से देखने पर क्या मिलेगा आपको, सेकेंडरी बीम का गहराई। उसके बाद फ्लेंज की मोटाइयाँ दिखेगी, फ्लेंज की, फ्लेंज की इधर से देखने पर फ्लेंज की चौड़ाई तो नहीं दिखेगा, लेकिन फ्लेंज की मोटाई दिखेगी, ठीक है। और फ्लेंज की मोटाई उस फ्लेंज की गहराई के अंदर ही होगा। तो देखिए सेकेंडरी बीम में गहराई कितना है 250 है ना, गहराई कितना है 250। स्केल पे चेंज करिए आप, समझिएगा 250 भगे 5 कितना आ रहा है आपका 50 एम एम है ना, कितना आ रहा है आपका 50 एम एम। अब समझिएगा, अब 600 एम एम के आधे पे आएंगे 300 एम एम पे, 600 एम एम के आधे आएंगे 300 एम एम पे, 50 एम एम आया है गहराई, तो 25 ऊपर और 25 नीचे, ठीक है, 25 ऊपर कर दिए, खींच दिए और 25 नीचे खींच दिए, और इधर क्या बना देंगे हम, कंटिन्यूअस का सिंबल बना देंगे, ठीक है। इधर भी खींचेंगे, अब देखिएगा अभी समझ आ जाएगा आपको।
है ना। अब समझिएगा, अब देखिए ये beam to beam, देखिए जितना लंबा इसको खींचेंगे उतना ही लंबा इसको खींचना है, तभी आपका ड्राइंग क्या लगेगा, सुंदर लगेगा, ठीक है ना। तो सुंदर हमको ज़्यादा देखना है कि मेरा ड्राइंग अट्रैक्टिव लगे। अब समझिए जैसे बीम में इधर जुड़ा हुआ है एक बीम, जैसे मेन बीम में एक इधर सेकेंडरी बीम जुड़ा हुआ है, उसी तरह इसके बैक यानी पीछे के साइड में भी इसी तरह जुड़ा होगा, लेकिन आपको दिख नहीं रहा है। तो इधर का दिख गया ए और उधर का बना दिए हम इसको, समझ होंगे, इधर ए दिख गया, उधर दिख गया आपका, जो आपको थ्री डी में नहीं दिख रहा है, एक और उधर भी लगा होगा। अब समझिएगा अभी क्या दिखाई देगा, सेकेंडरी बीम का फ्लेंज की मोटाई दिखाई देगा। फ्लेंज की मोटाई कितना है, सेकेंडरी बीम में फ्लेंज की मोटाई कितनी है, आठ दशमलव दो एम एम। तो लिख लीजिए आठ दशमलव दो भागे पाँच कितना जाएगा, एक दशमलव छः चार। तो एक दशमलव छः चार को हम लिख देंगे, आप दो एम एम बना लीजिए, दो एम एम मोटाई खींच दीजिए आप सेकेंडरी बीम का, है ना। अब आपको पता है ना गहराई के अंदर ही रहता है, गहराई कितना है मेन बीम का, सेकेंडरी बीम का दो सौ पचास, और दो सौ पचास एम एम के ही अंदर रहेगा आपका क्या, इसकी मोटाई। ठीक है, दोनों तरफ से खींच दिया हम मोटाई, ठीक है। तो अभी तक क्या आप बनाए हैं, अभी तक बना दिए आप मेन बीम। देखिए हम एलिवेशन बना रहे हैं, ठीक है, क्या बना रहे हैं, एलिवेशन। अभी क्या बनाए आप, मेन बीम बनाए हैं और सेकेंडरी बीम। अब देखिए आपको ज़्यादा दिक्कत करेगा क्या, अभी आपको देखना है क्लीट क्या होता है। अभी आप इसमें क्या देखने को मिलेगा, क्लीट इसमें अच्छे से नहीं देखने को मिल रहा है। और समझिए क्लीट क्या होता है, क्लीट कुछ नहीं होता है, क्लीट एक एंगल है, है ना। देखिए नाम में ही इसके लिखा होगा क्लीट एंगल, है ना। और देखिए हम क्लीट बना रहे हैं, और देखिए क्लीट कितने का है, पचहत्तर गुणे पचहत्तर गुणे आठ। देखिए यही हो गया आपका क्लीट, ठीक है, क्लीट। अभी क्लीट कैसा है समझिएगा, बाहर है आपका पचहत्तर एम एम, ए भी कितना है पचहत्तर, इक्वल एंगल है, इसकी मोटाई कितनी है आठ एम एम। और समझिए कैसा क्लीट है, इस तरह का है, है ना। आपका जो सामने क्लीट बनाया है वो किस तरह का है, देखिए यही हो गया आपका क्लीट, है ना। तो क्लीट का ए वाला कितना है पचहत्तर, ए वाला कितना है पचहत्तर, और इसकी मोटाई कितना है, इसकी मोटाई कितनी है आठ एम एम। लेकिन इसकी ए वाली लंबाई आपको नहीं गिवन रहता है, ए वाली लंबाई नहीं दिया रहेगा, ठीक है। पचहत्तर मतलब क्या है, ए पचहत्तर, ए पचहत्तर, इसकी मोटाइयाँ कितनी है आठ आठ एम एम, है ना। लेकिन ए वाला जो लंबाई है ए वाला नहीं दिया रहेगा। अब समझिए लगा कैसा है, मेन बीम और सेकेंडरी बीम को जोड़ने के लिए कैसा लगा दिए हैं समझिएगा, इन दोनों पे इस तरह का लगा हुआ है, है ना। देखिए किस तरह लगा हुआ है, इस तरह, यानी ए मेन बीम के यहाँ रिवेटिंग कर दिए हैं, ठीक है, और सेकेंडरी बीम में यानी ये दोनों फ्लेंज, फ्लेंज नहीं किस पे, रिब पे रिवेटिंग किया गया है। यानी ए वाला पोर्शन, ए वाला पोर्शन देखिए इसमें देखिए रिवेट दिख रहा होगा ना, ए मेन बीम में रिवेटिंग, मेन बीम के फ्लेंज में रिव, मेन बीम के रिब में रिवेटिंग, और ये और ये वाला ये वाला किसमें कर दिया गया, देखिए थोड़ा दिख रहा होगा, ये सेकेंडरी बीम के रिब में रिवेटिंग किया गया। अब बताइए जब सेम इसी तरह है तो आप इधर से देखेंगे तो क्या दिखाई देगा, इधर निकला हुआ दिखाई देगा, ठीक है, इधर निकला हुआ दिखाई देगा, है ना, ये वाला पोर्शन इसमें निकला हुआ दिखाई देगा, कितना निकला हुआ दिखाई देगा, पचहत्तर एम एम, यही तो है आपका पचहत्तर गुणे पचहत्तर, तो कितना निकला हुआ दिखाई देगा आपका पचहत्तर एम एम। इधर भी पचहत्तर एम एम आया है, लेकिन क्या आपको इसमें दिखाई देगा, नहीं, इधर से देखेंगे तो ये क्या हो जाएगा आपका लंबवत हो जाएगा, समझ पा रहे होंगे, ये क्या हो जाएगा, लंबवत हो जाएगा, लेकिन ये पचहत्तर आपको दिखाई देगा, लेकिन ये वाला तो लंबवत हो जाएगा, लेकिन इसकी मोटाई आपको आठ एम एम दिखाई देगी, समझ पा रहे होंगे। देखिए सेम सेम आप लेके आइए इसको यहाँ, समझिएगा, सेम इसके बीच में जाएंगे तीन सौ एम एम, तीन सौ एम एम से कुछ ऊपर चले जाएंगे कुछ नीचे, कुछ का मतलब आपका आपका मन, ठीक है, अपनी मर्जी से कुछ जाएंगे, क्यों अभी बता देंगे। इधर कितना आएंगे हम, इधर हम आ जाएंगे पचहत्तर एम एम, समझिएगा कितना जाएंगे, पचहत्तर पचहत्तर। अब समझिएगा हम क्या बताया था, यही एंगल है ना, देखिए यही लगा हुआ है, किस तरह लगा हुआ है, इस तरह, ठीक है। तो इसकी लंबाई तो फिक्स नहीं है ना, इसकी लंबाई नहीं फिक्स है, ठीक है, इसकी लंबाई फिक्स नहीं है, तो क्या है ये जितना मन करे चले जाइए, लेकिन ये वाली लंबाई फिक्स है, कितना है पचहत्तर, और यहाँ की क्या दिख जाएगा, इसकी मोटाई दिख जाएगा। देखिए कैसे दिख रहा है, देखिए सामने देखेंगे तो क्या दिखेगा, देखिए यही तो दिखेगा, सामने देखेंगे पचहत्तर वाला ए वाला दिखेगा, इसकी मोटाई देखिए क्या दिख गया, इसकी मोटाई, और क्या दिखेगा सामने दिखने पर, इधर पचहत्तर वाला दिख गया, तो इधर क्या कितना दिख गया आपका पचहत्तर वाला, है ना, ठीक है। तो यही आपका है पचहत्तर गुणे पचहत्तर, देखिए पचहत्तर गुणे क्या दिखेगा आपको, कैसे किस तरह लगा हुआ है, देखिए सेम इसी तरह लगा हुआ है। अब बताइएगा, देखिए उसको हम इस तरह यहाँ लगा रहे हैं क्योंकि इसको भी देखना है, इसको और उसको भी इसी तरह लगा हुआ है। अब देखिए पचहत्तर एम एम निकला हुआ दिख रहा है, देखिए पचहत्तर एम एम निकला हुआ दिख गया जो आपका इधर निकला हुआ था। उसके बाद ये वाला पचहत्तर दिखेगा नहीं, लेकिन इसकी मोटाई तो दिखेगी। इसकी मोटाई देखे किनारे पर हम बना दिए, इसकी मोटाई बना दिए इधर भी और इधर भी, लेकिन इसकी लंबाई भी तो दिखेगी, है ना। ये वाला लंबाई देखिएगा, ये कौन सा लंबाई है जो फिक्स नहीं होता है, ये लंबाई क्या होता है ये, है ना, ये तो चलती जाएगी लंबाई, तो ये वाली लंबाई तो फिक्स है नहीं, इसीलिए इसको हम जितना मन करे उतना अपने मर्जी से लंबा खींच सकते हैं। ये पचहत्तर पचहत्तर गया है ना, देखिए ये जो पचहत्तर था पचहत्तर गया, फिर ये मोटाई दिखा, मोटाई, और इसकी लंबाई नहीं गया, पता चल रहा होगा आपको, क्योंकि इसकी लंबाई तो फिक्स ही नहीं है। पचहत्तर तो आपका ए है और ए है, मोटाई कितनी आठ आठ, इसकी लंबाई नहीं फिक्स होती है। तो ए आप जितना मन करे, वन मिनट फ़ोन आ रहा है, तो ये जितना लंबा, इसको तो हम जितना मन करे उतना लंबा बना सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो गया आपका। अब समझिएगा, अब समझिएगा अब क्या होगा, जैसे ये दोनों जुड़े हैं उसी तरह, यानी अभी किससे जुड़े हैं, दोनों वेब वेब को जुड़े हैं, उसी तरह जो फ्लेंज निकला हुआ है और इस फ्लेंज, इसके बीच में भी एक लगा होगा क्लीट। समझिएगा किसके बीच में, ये जो फ्लेंज निकला हुआ है, देखिए अभी कितना स्पेस बच रहा है, टोटल गहराई कितना है, टोटल गहराई है 600, इसकी गहराई कितनी है 250, घटा देंगे यहाँ पाँच में दो तीन, और समझिएगा यानी अभी कितना बच रहा है 350, यानी इसको इसको मिला के कितना बच रहा है, देखिए टोटल कितना है 600, 250 का हम क्या लगा दिए सेकेंडरी बीम, अभी 350 बच रहा है, 350 का आधा कितना हो जाएगा, 350 भागे दो, एक सौ पचहत्तर एम एम, ठीक है। यानी इधर कितना बच रहा है 175 इधर बच रहा है और 175 इधर बच रहा है, यानी इसके बीच में, इसके समझिएगा इसके और इसके बीच में कितना स्पेस बच रहा है 175 एम एम। उसी तरह इस वाले फ्लेंज और इस वाले फ्लेंज के बीच में भी कितना स्पेस बच रहा है 175। अब इसके बीच में भी क्या लगाएंगे हम, क्लीट लगाएंगे। लेकिन एक क्लीट देखिए कैसा लगा होगा, दोनों फ्लेंज के बीच में एक क्लीट कैसा लगा रहेगा समझिएगा, इसी तरह लगाएगा। ये देखिए फ्लेंज है ना, कैसा लगेगा आपका, इस वाले से जोड़ने के लिए हम क्या लगा देंगे समझिएगा, एक लगेगा देखिए इस तरह लगेगा, ठीक है। यानी एक किससे जुड़ा होगा, ये जुड़ेगा आपका इससे सेकेंडरी बीम के फ्लेंज से, और एक किससे जुड़ेगा, ये आपका मेन बीम के जुड़ेगा रिब से। एक किससे जुड़ेगा, सेकेंडरी बीम के फ्लेंज से, यानी इससे जुड़ेगा, और एक किससे जुड़ेगा, सेकेंड मेन बीम के रिब से जुड़ेगा, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ तो आपको दिखेगा नहीं, लेकिन इसके बीच में देखिए जगह बचा है। तो देखिए एक ऐसा है, देखिए इस तरह देखेंगे तो क्या दिखाई देगा समझिएगा, पचहत्तर एम एम निकला हुआ दिखाई देगा, इसी तरह तो लगेगा, इसके और इसके बीच में इसी तरह लगाएंगे हम, तो पचहत्तर एम एम निकला हुआ, फिर ये भी पचहत्तर एम एम दिखेगा, इधर ये पचहत्तर एम एम, इधर ए पचहत्तर एम एम, इसकी लंबाइयाँ तो दिखेंगी नहीं, और इसकी क्या दिखाई देगा मोटाई। इन दोनों के बीच में कैसा लगाएंगे हम, इसी तरह लगा देंगे, ठीक है। इस तरह लगाएंगे, इधर देखेंगे तो क्या दिखाई देगा, ए पचहत्तर, ए पचहत्तर, पचहत्तर, और इसकी मोटाइयाँ दिखाई देगी। देखिएगा इधर से आ जाएंगे हम पचहत्तर, पचहत्तर, और इसकी मोटाई दिखाई दे देगी, ठीक है। इधर से आ जाएंगे हम पचहत्तर, इधर पचहत्तर, इधर सेम जितना लंबा उतना लंबा। अब देखिए जैसे इधर लगा होगा उसी तरह उधर भी लगा देंगे क्लीट एंगल को, पचहत्तर पचहत्तर, ठीक है। अभी क्या लगा दिए हम, क्लीट लगा दिए। अब आपको समझ आया होगा क्या क्या किए हैं। अब क्या करेंगे हम, रिवेटिंग करेंगे। देखिए रिवेट का डाया आपको देगा, ठीक है, रिवेट डाया वो दे देगा अट्ठारह एम एम, बीस एम एम, ठीक है। रिवेट डाया अठारह एम एम, बीस एम एम वो दे देगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब समझिएगा अभी आपको इतना समझ आया होगा, ठीक है। अभी क्या दिखाई दिया, मेन बीम, उससे जुड़ा हुआ सेकेंडरी बीम, और मेन बीम सेकेंडरी बीम को कनेक्ट करने के लिए किसका यूज़ किए हैं, क्लीट एंगल का। तो मेन आपको इसमें क्लीट एंगल एक जगह दिखाई दे रहा है, लेकिन इसमें इस वाले इन दोनों के बीच में भी क्या लगा है, क्लीट एंगल। आपके पास बुक होगा, बुक में देखिएगा, क्योंकि बुक में कई प्रकार का थ्री डी बनाया होगा, ठीक है, कई प्रकार का थ्री डी बनाया होगा, तो उसमें आप देखेंगे थोड़ा कंसेप्ट क्लियर होगा। सेम आपको कैसा दिखेगा, इसी तरह दिखेगा। और समझिए रिवेट का डाया कितना है, अट्ठारह एम एम या फिर बीस एम एम देगा, तो हम इसको चेंज कर सकते हैं। मान ले रहे हैं, आसान हो जाएगा मेरे लिए, चलिए जितना भी मन करे, अठारह एम एम बीस एम एम, इसको स्केल पे चेंज करिएगा और क्या लगा देंगे हम, रिवेटिंग कर देंगे। और समझिएगा यहाँ क्या लगाएंगे, रिवेट, कितना रिवेट, तीन रिवेट, ठीक है, एक दो तीन, देखिए रिवेट का सिंबल है, ठीक है। अब समझिएगा इसको पैक कर देंगे हम, यहाँ से रिवेटिंग कर देंगे। आप दो भी लगा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम दो लगाएंगे तो गंदा हो जाएगा, है ना। इसको पैक कर दीजिए आप, हो गया आपका, आपका एलिवेशन क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। इसको क्या कर देंगे हम, हैचिंग कर देंगे, ठीक है। अब समझिएगा, जब आप काट के देख रहे हैं, इधर से काट के देख रहे थे तो कौन सा पोर्शन कटा था, सिर्फ I section कटा था, यही तो कटा था, इसलिए सिर्फ हम किसका सेक्शन किए हैं, I section का। तो आपका एलिवेशन कंप्लीट हुआ। अब किसको हम बनाएंगे, अब करेंगे हम कंप्लीट किसको, फ्रंट व्यू को, ठीक है। अब समझिएगा जितना भी आपके पास डाटा है ना, जितना भी आप लाइन है उसको खींच के लेके चले जाइए, क्या प्रोजेक्शन, ठीक है, पतला पतला प्रोजेक्शन खींच दीजिए सबका, समझिएगा। अब देखिए अभी आप किधर से देख के बना रहे थे, इधर से, अब आपको कहाँ से देख के बनाना है, इधर से देख के बनाना है। अब समझिएगा जब आप इधर से देख के बनाएंगे तो क्या दिखेगा आपको, टोटल गहराई दिखेगा किसका, मेन बीम का। क्या दिखेगा, सिर्फ टोटल गहराई दिखेगा, फ्लेंज की तो चौड़ाई दिखेगा ना, ये तो लंबवत हो जाएगा ना, ये क्या हो जाएगा आपका, लंबवत हो जाएगा। क्या दिखेगा, टोटल गहराई दिखेगा और फ्लेंज की मोटाई, ऊपर का फ्लेंज की मोटाई और नीचे का फ्लेंज की मोटाई। तो एक हम खींचेंगे, इधर क्या कर देंगे, कंटिन्यूअस कर दिए और चले जाएंगे। इधर भी क्या कर देंगे हम, कंटिन्यूअस।
अब समझिएगा ये कितना लंबा है, ये देखिए ये कितना लंबा है, आप लोगों का क्वेश्चन आएगा, वन मिनट इंक डाल लें। अब समझिएगा ये कितना लंबा होगा, तो भाई दोनों तरफ कंटिन्यूअस है, कंटिन्यूअस का मतलब आप अपने अंदाज से थोड़ा अच्छा लगे इतना लंबा हमको रख लेना है। अब जितना भी लंबा रखेंगे उसके एकदम आएंगे हम मिड में, ठीक है, जितना भी लंबा रखेंगे उसके आएंगे हम एकदम मिड में, ठीक है, जितना लंबा है उसके बीच में आएंगे एकदम। अब देखिएगा क्या दिखेगा आपका, गहराई तो दिख गया, लेकिन इसी के बीच में क्या दिखेगा, मेन बीम का फ्लेंज की मोटाई, ये वाला ऊपर का मोटाई, नीचे का भी मोटाई दिख जाएगा, इसमें तो कोई कंफ्यूजन है नहीं, दोनों क्या दिख जाएगा आपका, मोटाई दिख जाएगा। अब समझिएगा, देखेंगे तो इसी के बीच में क्या दिखाई देगा आपका, सेकेंडरी बीम, है ना। सेकेंडरी बीम अब देखिए, अब सेकेंडरी बीम इधर से देखेंगे तो क्या दिखाई देगा, फ्लेंज की चौड़ाई दिखाई देगा, और क्या दिखाई देगा, फ्लेंज की मोटाई दिखाई देगा, टोटल गहराई दिखाई देगा, रिब की भी क्या दिखाई देगा, मोटाई दिखाई देगा। चलिए बनाते हैं, एकदम बीच में आएंगे और क्या बनाएंगे हम, देखिए क्या, चलिए थोड़ा देखिएगा क्या दिखाई देगा आपका, फ्लेंज की, समझिए बीच में आएंगे एकदम और क्या बनाएंगे हम, देखिए प्रोजेक्शन लेके आए हैं ना, तो एक कितना चौड़ा है, कितना चौड़ा है फ्लेंज की चौड़ाई, कितना चौड़ा है आपका, फ्लेंज की चौड़ाई कितना है, एक सौ पच्चीस एम एम। आप पाँच से भाग दे के देख लीजिएगा कितना रहा है, कितना जाएगा, कितना आएगा आपका पच्चीस एम एम, कितना जाएगा पच्चीस। तो एकदम दोनों के बीच में जहाँ मार्क किए हैं उसके पच्चीस के आधा यानी साढ़े बारह इधर मान लेते हैं, यही मार्क किए हैं, ठीक है, दोनों का आधा मार्क हुआ है तो साढ़े बारह इधर आ जाएगा और साढ़े बारह इधर आ जाएगा, ठीक है। उसी तरह नीचे भी कितना आ जाएगा, साढ़े बारह उधर साढ़े बारह इधर। अब सेकेंडरी बीम की मोटाई तो लेके गए हैं, इस मोटाई को क्या करेंगे हम, ला देंगे, ठीक है, मोटाई मिला देंगे। सेकेंडरी बीम का देखिए प्रोजेक्शन गया हुआ है मेरा। अब देखिएगा उसके बाद क्या मिलेगा आपको, सेकेंडरी बीम का वेब की मोटाई। इधर से देखने पर क्या दिखेगा, वेब की मोटाई। वेब की मोटाई कितना है, छः दशमलव एक एम एम। तो पाँच एम एम का माने है तो एक एम एम के करीब आ जाएगा, लेकिन हम क्या कर देंगे, डेढ़ एम एम खींच देंगे। ये क्या हो गया आपका सेकेंडरी बीम। अब समझिएगा, फिर आप जब इधर से देखेंगे तो क्या दिखाई देगा, तो आप पानी पी लें, थोड़ा गला फंस रहा है मेरा। देखते हैं क्या मिला था आपका सेकेंडरी बीम का, दिख गया आपको I section. अब देखिएगा अब क्या दिखेगा, जब इधर से देखेंगे आप तो क्या दिखेगा, ए वाला क्लीट एंगल। ए वाला क्लीट एंगल कैसे था समझिए, कैसे था ये वाला क्लीट एंगल आपका था, देखिए किस तरह लगाए थे, इस तरह, इस तरह लगा हुआ है ना क्लीट एंगल, ए वाला क्लीट एंगल कैसे लगा हुआ है, इस तरह लगा हुआ है, ठीक है, इस तरह लगा था। तभी तो इधर से देखने पर क्या दिखाई दिया था, देखिए इधर से देखने पर ए पचहत्तर वाला, ए वाला पचहत्तर, इसकी लंबाई, इसकी लंबाई दिख गया था और इसकी मोटाई, मोटाई। लेकिन इसी को जब हम इधर से देखेंगे तो क्या दिखाई देगा, पचहत्तर वाला, इसकी लंबाई इधर से देखिए, देखिए पचहत्तर वाला ये दिख जाएगा, इसकी लंबाई दिख जाएगा, है ना, ए वाला, और इसकी मोटाई, ये तो पचहत्तर दिखेगा नहीं, सेम इसी को बना देना है हमको। देखिए कैसे, इसी तो इसी से जुड़ा है ना, इसी से जुड़ा है। अब देखिए इसकी लंबाई देखिए फिक्स होगा, ये दोनों इसका प्रोजेक्शन हम आ जाएंगे, ये पचहत्तर चले जाएंगे हम, ठीक है, इधर भी आ जाएंगे, और क्या दिख जाएगा, इसकी मोटाई दिख जाएगा। देखिए वेब से जुड़ा हुआ इसकी मोटाई, देखिए वेब से जुड़ा हुआ इसकी मोटाई दिख गया है ना। इसका क्या आ गया, हम प्रोजेक्शन आ गए हैं, जितना हम इसको बनाए थे प्रोजेक्शन आ गए। अब समझिएगा, ए वाले क्लिट के बाद हम ऊपर एक क्लिट लगाए थे इस तरह का, है ना, क्लिट एंगल एक ऊपर था इस तरह का। अब इस तरह में कैसे दिखे, दिखा था आपको, देखिए ए वाला इस तरह था तो क्या सिर्फ दिखा था, मोटाइया दिखा था, क्या दिखा था, देखिए सिर्फ क्या मिला था आपको यहाँ, मोटाई मिला था, ठीक है ना। सिर्फ क्या मिला था आपको, मोटाई मिला था, क्योंकि इधर से देखे थे इसके और इसके बीच में लगा हुआ है और इसके और इसके बीच में लगा हुआ था, इस तरह ऊपर लगा हुआ है इस तरह, तो क्या इधर से देखने पर सिर्फ क्या दिखा था आपको, मोटाई दिखा था एंगल का। लेकिन इधर से देखेंगे तो क्या दिखाई देगा, इसकी लंबाई दिखाई देगा और ए वाला क्या दिखाई देगा, ए वाला मोटाई और ए पचहत्तर वाला दिखाई देगा। देखिए दिखाई दे रहा है ना। अब देखिए इसकी लंबाई तो फिक्स नहीं होती है, जितनी मेरा फ्लेंज की चौड़ाई रहेगा उतनी पूरी चौड़ाई में हम क्लीट एंगल को लगा देंगे, सबका प्रोजेक्शन हम आ जाएंगे, मेरे लिए आसान हो जाएगा, ठीक है। देखिए मेरा ऊपर का छोटा हो गया, नीचे का बड़ा हो गया, लेकिन क्या करेंगे आप तो स्केल पे बनाएंगे तो आपका छोटा बड़ा होने का चांस नहीं रहेगा। समझिएगा, आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। इधर क्लीट एंगल दिख रहा था, है ना, इस तरह दिख रहा था, लेकिन इधर से देखने पर आपका सेम इसी तरह दिखेगा। देखिए बनाए हैं, इसकी लंबाई तो फिक्स नहीं है, ए वाली लंबाई फिक्स नहीं है, आप छोटा भी रख सकते हैं, इसके, इसके इतना बड़ा भी रख सकते हैं, लेकिन ए वाला ऊंचाई तो फिक्स है, कितना, पचहत्तर, तो पचहत्तर वाला हम प्रोजेक्शन आ गए हैं, क्योंकि ये भी कितना है पचहत्तर, तो उतना खींच दिए हैं, ठीक है। अब इसमें भी क्या कर देंगे हम, रिवेटिंग। देखिए आपका पूरा एंगल बन गया। अब क्या कर देना हमको, ये क्या बना रहा है आप, फ्रंट व्यू, ठीक है, फ्रंट व्यू। और देखिए क्या तीन, अब ऐसा नहीं है कि तीन ही बनाना है आपको, तीन ही बन पाता है, ठीक है। अब देखिएगा अब क्या होगा, अब इन दोनों के बीच में भी क्या रहेगा आपका रिवेटिंग, है ना, एक रिवेटिंग यहाँ और एक रिवेटिंग यहाँ।
क्योंकि इधर से देखेंगे समझिएगा, तो आप इधर से देखेंगे तो इसे भी तो फिक्स हुआ है, तो ए वाला, ए वाला इसे फिक्स हो गया, और ऊपर जो उसमें लगा हुआ है इसके, इसके यानी मेन बीम के रिब में लगा होगा, ये हो गया, और ये क्या है आपका सेकेंडरी बीम में लगा होगा। यहाँ पे क्या कर देंगे आप, रिवेटिंग कर देंगे, ठीक है। अब देखिए आपको यहाँ भी एक रिवेटिंग करना चाहिए था, किसके लिए समझिएगा, इसके लिए, ठीक है, यानी ये वाला और उधर से आया होगा तभी तो दोनों पैक होंगे। यहाँ भी रिवेटिंग किया जाता है, लेकिन बहुत आपका फिगर क्या हो जाएगा, ताम झाम हो जाएगा, ज़्यादा गंदा दिखने लगा, तो इसको छोड़ देते हैं। और समझिए आपका कंप्लीट हुआ। अब सिर्फ क्या कर देंगे हम, वन मिनट, अब हम क्या कर देंगे, अब कर देंगे हम यहाँ, अब क्या कर देंगे, सिर्फ हैचिंग कर देंगे। देखिए क्या करेंगे हम, हैचिंग कर देंगे, ठीक है, क्योंकि जब इधर से काट के हम देख रहे हैं तो मेरा क्या कट रहा है, सिर्फ आई सेक्शन कट रहा है, किसका, सेकेंडरी बीम का। तो आपका कम, ये आपका कंप्लीट हुआ क्या, beam to beam connection. क्या कंप्लीट हुआ, मेरा पहला टॉपिक था beam to beam connection. अब आपको लिख देना है, ये क्या हो जाएगा आपका टॉप क्लीट, है ना, टॉप क्लीट पचहत्तर गुणे पचहत्तर गुणे आठ एम एम। यह हो जाएगा आपका बॉटम क्लीट, है ना, पचहत्तर गुणे पचहत्तर गुणे आठ एम एम। ये क्या हो जाएगा आपका सेकेंडरी बीम, सेकेंडरी बीम। ये क्या हो जाएगा आपका मेन बीम, ठीक है। और पूरे प्रोजेक्शन को क्या कर देंगे हम, इरेज कर देंगे, हल्का लाइन खींचते हैं। तो आपका कंप्लीट हुआ क्या, beam to beam connection. अब देखिएगा आपको और इसको और अच्छा बनाने के लिए सब क्या करेंगे, पूरा नाम निकले चाहिए, सबका नाम लिख देंगे। अभी हम नाम लिखने लग जाएंगे तो क्या हो जाएगा, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, और नहीं भी लिखेंगे जितना आपके लिए मोर देन इनफ है, ठीक है। तो ये आपका पहला टॉपिक था steel drawing का beam to beam connection. और आपको समझ आया कि नहीं, इसका क्या करना है, आपको कमेंट कर देना है, क्योंकि आप लोगों का बहुत रिक्वेस्ट था कि सर शुरू करिए, शुरू करिए STEEL का ड्राइंग शुरू करिए, देखें हम लोगों को समझ आता है कि नहीं। तो आपको इसके लिए क्या करना है, कमेंट ज़रूर करके बताना है कि आपको समझ आया कि नहीं आया, ठीक है। उसके बाद हम अगला शुरू करेंगे beam to column connection, column footing connection. इन्हें समझ जाइए कि आपका steel drawing का जो कनेक्शन होते हैं beam to beam, beam to column connection, column footing connection, उसमें सबसे ईजी क्या है, यही है। सबसे ईजी टॉपिक क्या है, beam to beam connection. तो आपसे स्पेशल रिक्वेस्ट है, कमेंट करके बताइए कि आपको समझ आया कि नहीं आया, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही।